आप Exam Tour देख रहे हैं। बहुत सारे विद्यार्थी के मन में हमेशा से कंफ्यूजन होता है। आप देखिएगा जब भी कोई केस हो शिक्षक भर्ती से रिगार्डिंग, तो उसमें एक एक नजर शिवनंदन भारती सर बनाए रहते हैं और उसको देखते हैं। जो विद्यार्थी आते हैं उनको बताते भी हैं, समझाते भी हैं। कई सारे केस को ये देख रहे हैं। सबसे अधिक संख्या में देखिएगा तो सर ही के पास केस है और उसको हर एक समस्या का हल निकाल रहे हैं। तो सर से जानेंगे कि क्या जो Petitioner का मामला है विद्यार्थी को बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, या इससे कोई लाभ नहीं है, कौन बनेंगे तो लाभ मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। टीआरई 1 वाले जो कंफ्यूजन चल रहे हैं या टीआरई 2 वाले कंफ्यूजन चल रहे हैं। अब टीआरई 3 का रिजल्ट में थोड़ा सा विलंब हो सकता है। आप देख रहे, देखे होइएगा आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस, सब कुछ जानेंगे। सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
सर, जब से जजमेंट आया टीआरई 1 का, उसी समय से कंफ्यूजन है। अब लग रहा है विद्यार्थी को क्या करना चाहिए, क्या क्या है उसमें।
देखिए, बड़ा सही बात है कि जो जितना ये जटिल विज्ञापन था उतने ही जटिल और विभिन्न लोगों के मंतव्य से, चूंकि जो छात्र होते हैं वो कोर्ट की भाषा को नहीं समझ पाते, स्वाभाविक सी बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोग जानना चाह रहे हैं कि एग्जैक्ट क्या है।
हम्म।
कुछ लोगों के बीच में ये चर्चा का विषय बना कि जो Petitioner नहीं बने हैं सभी को लाभ मिलेगा इस जजमेंट के बाद, ये स्वाभाविक सी बात थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसमें जो कुछ बातें समझाई गई, जो वरिष्ठ अधिवक्ता हैं उनका भी आया, नो डाउट वो भीष्म पितामह है इस कोर्ट के, उनके योग्यता के आगे में बड़े बड़े लोग पानी पीते हैं, स्वाभाविक बात है।
हम्म। हम्म। जी।
तो उस बात पर नहीं है, उनका जो जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं इसीलिए प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं।
हम्म।
सवाल बहुत बिना समय गवाए हमें बता दूं कि देखिए, ये जो बातें चल रही कि Petitioner बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए और किन को बनना चाहिए, वो समझिए।
हम्म। जी। हम्म।
सबसे पहले दो कैटेगरी का छात्र है।
हम्म।
एक ऐसे छात्र हैं, मैं टीआरई 1 की बात कर रहा हूं पहले, तो टीआरई 1 का बड़ा विज्ञापन ही जटिल था।
हम्म।
इसमें प्राइमरी टीचर के, के लिए कुछ अभ्यर्थी थे, कुछ नौवीं दसवीं और कुछ ग्यारहवीं बारहवीं, तीन कैटेगरी का था। ये जो जजमेंट का संदर्भ है, ये संदर्भ केवल जो है सो प्राइमरी टीचर के संबंध में था, वन टू फाइव।
वन टू फाइव के लिए। हम्म।
इसमें भी तीन प्रकार के, तीन कैटेगरी के लोग हैं।
हम्म।
एक है आपको सामान्य, जो आप चाहेंगे कि आप विज्ञापन का अवलोकन करेंगे तो आपको पता चलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक है सामान्य, एक है उर्दू और बंगला।
हम्म। हम्म।
ये प्राइमरी टीचर यानी एक से पांचवी तक में भी तीन कैटेगरी था।
हम्म।
ये था आपको सामान्य, उर्दू और बंगला।
हम्म।
उसके बाद फिर है नाइन्थ और टेंथ में, फिर इलेवेंथ और ट्वेल्थ में भी विभिन्न विषयों का अलग अलग है।
हम्म। हम्म।
जैसे कोई संगीत के शिक्षक थे, कोई कंप्यूटर के थे, बहुत सारे, कुछ हिंदी के, बहुत सारे लोगों को।
भाषा के थे। हम्म।
ये जो एक मिला जुला चीजें आने लगा तो लोगों को लगा कि नहीं, Petitioner बनने से ये चीजें हो जाएगी।
हम्म।
तो ये क्लियर कट आप बात समझिए कि अभी तक का जो हाई कोर्ट का पैटर्न रहा है, जो मैं बहस के दौरान भी उस चीज को नोटिस किया था।
हम्म।
स्पष्ट तरीके से ये बातें रखी गई थी कि जो Petitioner है उन पर चूंकि 101 बच्चे का बात है, चूंकि वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन करने से फिर वो एक जज साहब के के का माइंड का भी एक असली वकालत ये होता है कि किताबी ज्ञान आपके पास है, फैक्ट है, फिर भी हम लोग कुछ चीजों को ये रखा जाता है कि जिसके जो ऑनरेबल जस्टिस होते हैं उनके अकॉर्डिंग भी स्ट्रेटजी बनाई जाती है वकीलों के द्वारा कि भाई हम क्या चीज उनको पसंद है, क्या नहीं पसंद है, तो वो क्या कहीं जटिल ना हो जाए, तो विभिन्न तरह का चीज है।
हम्म।
तो ये चीजें की बहुत सारा चीज है, तो बहुत सिंपल वे में रखा गया, तो 101 लोगों का है, कट ऑफ प्राप्त किया गया है और सप्लीमेंट्री रिजल्ट दिए थे, इन लोगों का नहीं दिया, यही केस है, बहुत नट एंड सेल में ये समझाया गया।
हम्म।
तो सामान्यतः क्या होता है, वो लिखा दिया जाता है कि ये जो जजमेंट का प्रभाव है केवल Petitioner को पड़ेगा, ये लाइन नहीं लिखी गई है।
हम्म।
इसके मायने बहुत सारे निकालने लगे, इसका मतलब कि क्या सभी लोगों को लाभ मिलेगा, सभी विषयों को लाभ मिलेगा, मैंने विभिन्न तरह की बातें हो गई।
हम्म।
तो आप यदि मान लीजिए आपको आंख की बीमारी है, तो दवा डॉक्टर ने आंख का दिया है तो आपका हड्डी टूटा है वो कैसे ठीक हो जाएगा?
नहीं ठीक होगा।
ये कॉमन सी बात है कि ये तो मान लीजिए आप कहिए कि आंख दिखाने गए और डॉक्टर साहब दवा दी तो पूरा हड्डी टूटा है वो भी जुड़ जाएगा, तो बड़ा मुश्किल है।
हम्म।
ठीक उसी तरीके से इस केस में जो विभिन्न तरह का मैंने कहा कि बंगला के कुछ है, कुछ उर्दू के अभ्यर्थी हैं, सामान्य में भी बहुत सारा क्राइटेरिया है, उसको भी नजर रखा जाएगा। पहले तो ये बातें हो गई। दूसरी और अहम बात, यदि उस पैटर्न पर चलता है कि यदि जो Petitioner नहीं बने हैं उनको उनके आलोक में bpsc जनरल देती है, तो ये जो सामान्य सिद्धांत है, अनेकों जजमेंट है कि जो Petitioner पहले आए वो कोर्ट का दरवाजा, उनको प्रिविलेज दिया जाएगा, उनको सुविधाएं दी जाती है कि आपके चौखट पर वो आया, वो प्रयास किया, जो प्रयास किया उसको प्रायोरिटी दी जानी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सामान्य सिद्धांत है, एक्सेप्टेड है, एडमिटेड है, कई बार ये चीजें होती रही है। तो मान लीजिए कि ऐसा है कि छियानवे का, का जन्म तिथि है किसी बच्चा का
हम्म।
और वो Petitioner नहीं बना, और और मान लीजिए छियानवे का बच्चा जिसका डेट ऑफ बर्थ था वो Petitioner नहीं बना और अंठानवे वाला Petitioner बन गया, तो पहले अंठानवे वाले का सिलेक्शन होगा, ये सामान्य सिद्धांत कहता है।
हम्म। हम्म।
बिकॉज आप Petitioner नहीं थे इसीलिए पहले, और उसके बाद जो सीट की रिक्तियां रह जाएगी तो जनरल लोगों को भी दिया जा सकता है यदि bpsc चाहेगी तब, उनका मंसूबा सही होगा तब।
हम्म। हम्म।
एक बात। दूसरी बात, यहाँ मान लीजिए हाई कोर्ट में लगभग बीस हजार से छब्बीस हजार के बीच में एडवोकेट हैं, कितने Petitioner यहाँ पर फाइल कर दिए, तो जैसे ही पिटीशन फाइल हो गया तो आपके लिए सीट ही नहीं बचेगा।
हम्म। हम्म।
हमेशा इंतजार करने वाले को, सामान्य सिद्धांत की बात मैं कह रहा हूं कि इंतजार करने वाले को इतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं।
हम्म। छोड़ो।
तो जो कोर्ट के अंदर कोशिश किया
हम्म।
तो उनसे बचेगा तभी तो, तो कौन इसका कोई एग्जैक्ट डाटा तो नहीं देगा कि इतने केसेस फाइल हुए। बहुत सारे वकील हैं, बहुत सारे लोगों का ये चीज है।
हम्म।
तो एक तो बात ये हो गई। दूसरी और अहम बात इसमें यह है कि अब ग्रुप में किया जाए कि सेपरेट किया जाए, जो बहुत ही लोगों का, तो मैं 16 तारीख का एक जजमेंट बता रहा हूं जो शिक्षक से ही संबंधित था।
हम्म। हम्म।
उम्र के आधार पर कुछ लोग गए थे कि हमको उम्र में छूट देनी चाहिए आ, आ, करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें क्या बताया गया कि उम्र के आधार पर आपको छूट मिलेगी, तो किसी का डेट बयालीस साल था, किसी का बावन साल था, किसी का अंठावन साल था।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी बात पर ऑनरेबल जस्टिस साहब ने कहा कि आप सबको क्यों मिक्सअप कर दिए, एक डेट ऑफ बर्थ रहता, एक विषय का रहता, तो मुझे सुनने में इसी आधार पर उन्होंने मैंने कहा कि नहीं, I will dismiss this case, कि आपने मिक्सअप, गेहूं है तो गेहूं के साथ रखते, चावल है तो चावल के साथ रखते, चावल गेहूं को मिला दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जज साहब को उतना टाइम नहीं है कि एक एक चीज को लिखाएंगे किसका डेट ऑफ बर्थ ये है ये है।
हम्म।
इससे वो नाराज होकर डायरेक्ट डायरेक्ट स्वाभाविक है कि आप ही को कठिन लगेगा कि हम जजमेंट देंगे कि हम ये मैनुअल काम करेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
इसी आधार पर उन्होंने कहा और वो केस डिसमिस हुआ।
हम्म।
ये कहते मैंने थोड़ी सी नाराजगी उनकी थी।
हम्म।
तो अब मान लीजिए कुछ,
मतलब यदि सेपरेट रहता तो पॉसिबिलिटी बनता।
तो एक तो केस तो झटके में निकल गया।
हम्म।
अब यदि कोई समझिए कि कोई केस है, अब ईबीसी का है, बैकवर्ड का है या शेड्यूल कास्ट का बच्चा है, तो एक ग्रुप शेड्यूल कास्ट का कट ऑफ मार्क्स ये था, इतना बच्चों को है, तो वो एक सुनने में लगेगा तो लगेगा सेपरेट है।
हम्म। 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 हम्म।
कोई बच्चा यदि कहता है कि जनरल का है, तो जज साहब को, और आप पैसा मान लीजिए ठीक है ग्रुप में बनता है तो स्वाभाविक है कि हम, लेकिन इस आधार पर भी कहीं खारिज वहां पर ग्राउंड रहेगा कि नहीं I will dismiss your case, तब थोड़ा सा कठिन होता है।
हम्म।
नंबर वन, नाइन्थ और टेंथ वाले जो बच्चे हैं जो कट ऑफ मार्क्स को प्राप्त किए और डेट ऑफ बर्थ के आधार पर छठे हैं, वो यदि इस आस में है कि नहीं नहीं मेरा तो हो ही जाएगा तो सवाल ही नहीं है, मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं, क्योंकि जो अभी आया था प्राइमरी में और उसमें भी वो बच्चे को मिलेगा लाभ जितना कि Petitioner जो बने हैं या बन रहे हैं, मान लीजिए उन लोगों का यदि सीट बचेगा तो इन लोगों को मिलेगा, इसमें कहीं को जरा मिल भी सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये किसका पावर है? ये डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ bpsc.
bpsc शिक्षा विभाग।
अब bpsc का टेंडेंसी क्या है, तो अभी एक उम्र वाले में भी आप लोग चूंकि कवर करते हैं, सभी लोग अवेयर हैं।
हम्म। हम्म।
एक जजमेंट में सभी लोग उम्र वाले में केस को डिसमिस हुआ, तो एक को बोला गया किस पे विचार किया जा सकता है, चूंकि उसका पिटीशन सेपरेट था, अकेले अकेले में वो फाइल किया था।
हम्म। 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 इक्कीस लोगों वाला। हम्म।
तो चूंकि मैंने कहा कि और लोगों को इस आधार पर हटा दिया गया था कि आप मिक्सअप क्यों कर दिए, सबका अलग अलग दिन, अलग तिथि का जन्म जन्म है, किसी का अलग है, तो मैं इतना नहीं सुनूंगा।
हम्म।
तो एक आदमी का संजोग से सेपरेट था, तो उन पर कहा कि आप विचार कीजिए।
हम्म। हम्म।
स्पष्ट मतलब एक इंडिकेशन था, निर्देश था, लेकिन bpsc ने फिर अपना वो हवाला देते हुए कहा कि I will not consider.
हम्म।
ठीक है, उनको मना कर दिया।
हम्म।
जब निर्देश होता है, डायरेक्शन होता है और थोड़ा सा स्कोप यदि bpsc को लगती है तो कहती है चूंकि नियोजन हो गया है इसमें हम विचार नहीं कर सकते और ये कर देता है।
हम्म।
तो जिनके बारे में अकेले Petitioner पर था तो वहां तो इतना मान लीजिए खेला हो रहा है, तो ये कैसे आप मान लें कि आप Petitioner नहीं बने, किसी का हो जाए तो फिर आप हमसे मिलिए, ये मेरा अपना प्रूडेंस है, मैं और चीजों का नहीं।
खेला हो हम्म। हम्म।
तो ये चीजें एक हो रही है। अब सवाल ये है कि जो बच्चे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका नहीं होना वो भी Petitioner बना, वो गलत है, उनको अब कैसे बच्चे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आपका एक और चीज देखना होगा कि जो कट ऑफ डेट निर्धारित की गई है उसमें आपका कितना डिफरेंस है।
हम्म। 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 अब किसी का पांच साल अंतर है।
पांच साल अंतर है तो आप तक पहुंचेगा ही नहीं।
हम्म।
एक आध साल का अंतर है तो उनको लगता होगा कि उनको संभावनाएं थोड़ी Petitioner नहीं भी बनेंगे तो क्या पता रेस्ट सीट बच जाएगा तो हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये विभिन्न तरह का चीजों को लोगों को ध्यान में रखना चाहिए।
हम्म।
इसीलिए मैंने स्पष्ट तरीके से कहा कि ये एक चीजें हैं कि जो एक बात है, दूसरा और अहम बात है कि यदि इसमें दो कैटेगरी का, एक क्वालिफाइंग वाले प्राप्त किए हैं, एक कट ऑफ को प्राप्त किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
कट ऑफ वाले पर चूंकि जज साहब ने एक जजमेंट दिया है तो वो सकारात्मक होता है, वो दिखा के एक दरवाजा आपका हल्का से खोलने में होता है कि हुजूर आप दिए हैं, वो प्राइमरी टीचर का था, ये नाइन प्लस नाइन और टेंथ का है या इलेवन ट्वेल्थ का है, ये सब्जेक्ट है, उसी इशू से कवर है, हुजूर इसको एक बार कंसीडर किया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर बारीकी से वो देखते हैं, काउंटर मंगाते हैं, फिर हर केस का अपना ये होता है।
हम्म।
तो आप झटके में बहुत लोग कानूनी बात नहीं समझने की वजह से
हम्म।
केस आप हारिए जीतिए वो मैटर नहीं करता है।
हम्म।
बहुत लोग हाँ में हाँ मिला के आपको कह देंगे, हाँ, आपको हाँ में हाँ मिला के ये कह देते हैं कि आप जो है सो इसमें ग्रुप में बन जाइए, ये बन जाइए, तो वो नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
आप देखिए कि जिस ग्रुप में बनाया जा रहा है आपके लायक है कि नहीं केस, आप उस ग्रुप में बनने लायक है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये तमाम तरह का चीज का कॉमन सेंस लगा के तब उन चीजों पर करना चाहिए, अपने स्वयं से बात करना चाहिए।
हम्म।
ये चीज सदैव याद रखना चाहिए छात्रों को।
एक एक हाँ।
मैं बता रहा हूँ, चूंकि आप छात्रों को, चूंकि बहुत सारा चीज यहाँ कोर्ट में चीजें देखने को मिल रही है जो आपको कैमरा पर नहीं बोल सकता मैं।
हम्म।
जो भी छात्र हैं उनको डायरेक्ट मिलना चाहिए, अपने वकील से डिस्कशन करना चाहिए, चाहे जो भी वकील साहब हों, पहले चीजों को समझ के समझा के तब मैन टू मैन डिस्कशन करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई आदमी क्या करते हैं, एक ग्रुप बना लेते हैं, लाइए लाइए ये कर देते हैं, वो चीज में आदमी फंस जाता है और बाद में परेशान होता है।
हम्म।
कई केस हम लोग को भी शिकायत मिली है कि बहुत लोग गांधी मैदान में पैसा ले लिए, Petitioner अभी तक नहीं बने, केस फाइल नहीं हुआ, किनका उनको उतनी परख नहीं होती है, कुछ लोग ग्रुप में से बना करते।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में क्या होता है ना कि चूंकि बच्चे बेरोजगार हैं, एक तो पीड़ा है, इतने दिन पढ़े और कोर्ट कचहरी का सफर करना पड़ा, और यहाँ पर भी यदि बहुत लोग हम हमारे पास आ, मिलते हैं तो बताते हैं कि सर फलना जगह पैसा दिए थे तो ये हो गया, गांधी मैदान में कुछ लोग ग्रुप बना के ले रहा है, कुछ उधर ले रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे नहीं, आप जो भी वकील रखिए अपने वकील साहब से डायरेक्ट बात करनी चाहिए, सारे संदर्भ को समझिए, फिर उनसे बताइए, पूछिए कि हमारा Petitioner बनने से कैसे हमारा हमको लाभ होगा, नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
डिस्कशन करके तब आप निष्कर्ष पर पहुंचे, नहीं तो लोगों का आपके इमोशन से किसी को कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
आपको नौकरी हो नहीं हो उससे भी बहुत लोगों को लेना देना नहीं है, बस पैसा का भी रहता है।
हम्म।
तो आपको स्टूडेंट जो है खास करके तो उनको बहुत सोच समझ के केस फाइल करना चाहिए।
हम्म। हम्म। एक प्रश्न मेरे से ये है, रिक्वेस्ट भी है आपसे, आपका नंबर मैं दे दूंगा, ठीक है, थोड़ा सा सहयोग यही करिएगा कि जो विद्यार्थी कॉल करे, जिनका जो समस्या है, थोड़ा सा मेरा रिक्वेस्ट है सर, चूंकि आपके पास तो बहुत फोन आता है, इसमें डालेंगे तो बहुत सारे विद्यार्थी करेंगे, उनका कंफ्यूजन कम से कम दूर कर दीजिए थोड़ा।
देखिए, बहुत ही अच्छी बात है।
हम्म।
मैंने कहा कि आप समझिए, मेरे मैंने मैं नहीं किसी भी जो एडवोकेट है उनके लिए कठिन है एक एक व्यक्ति का प्रश्न, जो कि इरेलीवेंट प्रश्न भी चूंकि अनट्रेंड होते हैं, तो एक एक व्यक्ति व्यक्ति यदि एक्सपेक्ट करेंगे कि सभी को हम दे, वो नहीं, सामूहिक रूप से आ जाए बच्चे, एक दिन हम डेट बता देंगे, उस दिन बैठिए हम देख लेंगे, जिनका हमको लगेगा कि नहीं है तो जो भी प्रश्न है सामने फोन पे बहुत मुश्किल होता है, ये एक हमारा व्यक्तिगत समस्या है।
हम्म। जी। जी। हम्म। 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 जी, जी।
परंतु ये एक बात समझ लीजिए कि छात्रों को जो bpsc में जो कट ऑफ वाले का तो है, क्वालिफाइंग वाले आपका बहुत कॉमन सा प्रश्न होगा कि क्वालिफाइंग वाले में क्या हो रहा है सर, बहुत अधैर्य हो रहे होंगे, स्वाभाविक है।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
उनको मैंने कहा कि जिस हिसाब से अभी कोर्ट का रुख है, कुछ केस मेंशन भी हुआ है और लोगों में सुनवाई शुरू भी हुआ है, तो मुझे लग रहा है कि एक महीना के अंदर में उनका भी डिसीजन हम लोग ले आएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा हाँ, ये हम लोग का मानना है कि जिस हिसाब से आज भी कोर्ट में गए थे तो कुछ केसेस में हुई बात, तो हम लोगों ने देखा और दो केस आज मेरा चढ़ा भी था।
एक माह के अंदर। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब चीजें चल रही है कि जो पैटर्न है, जो अभी चूंकि कोर्स केस सुलझा हुआ है, तो यही सब सामान्य प्रक्रियाएं अभी यही हो रही है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो एक लाइन में कह देना कि सभी को मिल रहा है, इससे मेरा ओपिनियन डिफरेंट है।
हम्म। एक प्रश्न और है सर, जैसे टीआरई वन का ये मामला है, अब विद्यार्थी के मन में ये है, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो टीआरई टू वाले हैं, उनका भी एकदम बराबर है, बस डेट ऑफ बर्थ के कारण छटे एंड टाई ब्रेकर के कारण छटे, क्या उन लोगों को अगर वो लोग शरण में आते हैं, टीआरई वन वाले नहीं टीआरई टू वाले, तो उनको लाभ उसको दिखाकर मिल सकता?
हम्म। देखिए, हर टीआरई वन का अलग अलग फैक्ट था, इतने वैकेंसी थे, इतने छात्र अपीयर किए, इतने छात्र नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
तो ठीक उसी तरीके से रिसर्च करना होगा टीआरई टू का कितनी वैकेंसी थी, कितने छात्र अपीयर किए, कितने छात्रों का रिजल्ट हुआ, कितने छात्र ने ज्वाइन किया, कितने जो है सो डिस्क्वालीफाइड हुए, कितने का जो है सो एक से अधिक जगह रिजल्ट था इसलिए नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। बाहर निकले। हम्म। हम्म। हम्म।
ये तमाम संदर्भों को ध्यान में रखकर तब किया जाएगा।
हम्म।
तो उसमें भी फिर प्राइमरी टीचर का अलग होगा, नाइन टेंथ का अलग होगा, इलेवन ट्वेल्थ के लिए अलग होगा, उसमें भी भाषा, माने बहुत सारी बातें हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टीआरई टू में जो एक प्रश्न जो है कि जो भाषा अर्हता के आधार पर चैलेंज किए हैं वो कॉमन इशू है, इसीलिए उसमें Petitioner नहीं भी बने हैं तो सभी को लाभ मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
परंतु जो इलेवन ट्वेल्थ का अलग इशू पर चूंकि मेरा इक्वल मार्क्स है, कट ऑफ को हम प्राप्त किए डेट ऑफ बर्थ, तो उन लोगों को लाभ नहीं मिलेगा।
हम्म।
उनको तो फिर अलग अपना, चूंकि आपके साथ अन्याय हुआ है अलग तरीके से, तो अपने बात को रख, ग्रीवांसेस रखिए।
हम्म।
कॉमनली ग्रीवांसेस ये है कि भाषा अर्हता के आधार पर जो लोग हैं उसमें मेरा अपना मानना है कि उसका लाभ सभी को मिलेगा, क्योंकि जनरल उसका प्रभाव है, स्पेसिफिक प्रभाव नहीं है, इसलिए भाषा अर्हता के आधार पर सभी को लाभ मिलेगा, चाहे वो पार्टी बने नहीं बने उसे कोई फर्क नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
परंतु इसके अलावा यदि कुछ आपका विशेष, जैसे किसी को ओ एम आर के मुताबिक साठ नंबर आ रहा है, उसका रिजल्ट दिखा रहा है कि उसको बावन है, तो भाई आपका अलग चीज आपको करना चाहिए, अलग से पिटीशन।
हम्म। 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 हम्म।
किसी को जो है सो आप देखिए कि उन्नीस सौ बिरानवे वाले का हो गया है, आप इक्यानवे वाले हैं, आपका नहीं हुआ तो आपको करना चाहिए केस, तो वो अलग चीज है, उसका सेपरेट इशू है तो सेपरेटली रखना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और इतने व्यापक पैमाने पर एग्जाम हुआ है, bpsc के द्वारा ली गई है और इतने कम टाइम में लिया गया, जिस वजह से इतनी त्रुटिपूर्ण बातें हुई है, निश्चित तौर पर त्रुटियां हुई है जिसको कोर्ट में आपको लगेगा, क्योंकि इतने व्यापक पैमाने पर अचानक से चूंकि कम टाइम दिया गया तो वो बहुत सारे त्रुटियां रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जिनको लगता है कि हमारा, देखिए वकील से बेहतर केस अपने केस को कैंडिडेट समझता है कि कहाँ त्रुटियां हुई, उस त्रुटियों पर कैसे उसको जीता जा सकता है, ये एक एडवोकेट बता सकता है।
जी। हम्म।
फैक्ट वकील लॉ जानता है, फैक्ट को Petitioner जो रहता है वो स्वयं जानता है कि उसके साथ किस रूप में अनियमितता बरती गई।
हम्म। हम्म।
ये दोनों का तालमेल जब होगा तब आप रिजल्ट का होगा।
हम्म।
आपसे ना बात हुई ना आपसे कोई डिस्कशन हुआ, तो आपके केस में क्या जनरल इशू है उसको कैसे वहां पर वकील साहब रख पाएंगे।
हम्म। हम्म।
पहले वकील साहब चीजों को समझेंगे, फिर इन चीजों को जज साहब को समझाना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो बिना आपसे डिस्कशन किए वहां तक पहुंचना ये भी एक डिफिकल्ट है, इसका भी ध्यान छात्रों को रखना चाहिए।
लास्ट प्रश्न आपसे पूछेंगे, इन लोगों का जो चला गया है, आदेश भी चला गया, सब कुछ चला गया, क्या उस पर अभी भी कुछ ग्रहण है या रिजल्ट अब प्रोसेस में?
देखिए, अभी तक जब तक कि एलपीए में नहीं जाते, यानी डबल बेंच में चैलेंज करने की उनको तो जाने की शक्ति है, लेकिन चले जाने से ये रुक नहीं जाएगा जब तक कि माननीय उच्च न्यायालय उस पर स्टे नहीं कर देते इस वर्तमान ऑर्डर पर, सिंगल जज साहब के जो जस्टिस साहब का जो ये ऑर्डर है, जब तक स्टे नहीं मिल जाता है तब तक इनको गति में ही काम करना पड़ेगा bpsc को, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं है।
एलपीए में जा सकते हैं, हम्म। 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 हम्म।
अब एक और जो कॉमन प्रश्न हो रहा है, क्योंकि बहुत ज्यादा पिटीशन फाइल होने लगा है इस रिजल्ट के बाद bpsc के संबंध में और सेम कॉज ऑफ एक्शन के, तो कभी-कभी क्या होता है, या जो पहले से एक चल रहा है उसमें भी आईए फाइल करके लोग बहुत सारी चीजें कर रहे हैं, तो कभी-कभी कोर्ट देखती है कि एक को जजमेंट हम दे दिए इस तरह का, तो एक और भी छात्रों में होड़ मच गई है, बहुत ज्यादा केस फाइल होने, तो कभी-कभी वो लगा देते हैं रोक कि इस नेचर के केस में अब छात्र जो है सो Petitioner नहीं बनेंगे, हम नया केस को इंटरटेन नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
अनेकों बार ऐसा हुआ है जिसमें वो कह देते हैं कि अब हम इंटरटेन नहीं करेंगे।
हम्म। नहीं करेंगे।
तो जब वो ये बात कर देते हैं तो आपको कितना भी छटपटा के रह जाइएगा नहीं होगा, जैसे दरोगा वाले में हुआ था, जजमेंट का हवाला देंगे।
हम्म। हम्म।
तो जैसे एग्जामिनेशन सेंटर में है ना कि 9 बजे के बाद आपको गेट बंद हो गया तो आपका एग्जाम छूटे या नहीं हुआ, बंद हो गया तो नहीं खोला, आप चीखते चिल्लाते रह गए, नहीं हुआ।
हम्म। नहीं। हम्म। हम्म।
ठीक उसी तरीके से ऐसी भी नौबत आ सकती है कि जिनको जेन्युइन है, आपको लगता है तो सही समय पर हो जाए तो ज्यादा है, नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कि अभी कह देंगे नहीं चूंकि सेम कॉज ऑफ एक्शन है, बहुत बर्डन है, लगातार एक ही नेचर का केस आ रहा है तो कब तक सुने, तो कर देंगे कि अब इस ये ये है उसमें कोई भी केस नहीं, माने इसमें इस पिटीशन में अटैच नहीं किया जा सकता है, तो ये सब भी संभावनाएं रहती है।
हम्म। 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 इस टाइप का केस नहीं लिया जाए। हम्म।
इसीलिए बहुत सूझबूझ और समझ, देखिए यहाँ कोर्ट में जो परिस्थितियां होती है, इतने मोटे मोटे जो किताब हम लोग के यहाँ देखते हैं, वो ये होता है कि इस नेचर के केस में जज साहब ने क्या क्या बड़ा अध्ययन करके एक टेक्निकल बात आप समझिए कि मामूली सी टेक्निक, जब आप रिजल्ट को चैलेंज कर देंगे तो भाई रिजल्ट को आप चैलेंज कर रहे हैं तो जितना आदमी का रिजल्ट हो गया उसको Petitioner बनाइए।
हम्म। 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 हम्म।
अब 3 लाख या 1.5 लाख लोगों का जिसका सिलेक्शन हुआ है उसको कितना आदमी का एड्रेस ढूंढ के 3 लाख लोगों को आप पार्टी बनाइए, उसका एड्रेस ढूंढिए, फिर 3 लाख लोगों को नोटिस भेजिए, तो इस जन्म में तो होना ही नहीं है। इसीलिए बहुत बारीकी से चीजों को रखा जाता है, अध्ययन किया जाता है और यहाँ पर बहुत लोगों ने फाइल भी किया, अभी छात्रों को सफलता मिल भी रही है।
हम्म।
तो मुझे नहीं लग रहा है कि यहाँ पर जितने भी अभी जो है माने ये एक लॉट में तो रिजल्ट देगा ही। देखिए एक चीज मैं बताऊं, चाहे एलपीए में जाए चाहे सुप्रीम कोर्ट में जाए, मेरी अपनी सूझबूझ और समझदारी जो इतने इस केस के अंदर बनी है, मुझे लग रहा है कि कहीं से भी bpsc को राहत नहीं मिलेगी।
हम्म। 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 हम्म।
वो इसलिए नहीं मिलेगी कि वो अपेरेंटली माने अस्पष्टता दिखता है कि कितनी अनियमितता बरती गई है, क्योंकि कम समय में उनको करना था, उनकी योग्यता पर मैं नहीं कहूंगा, लेकिन जो कोर्ट में भी जो चीजें काउंटर के माध्यम से हम लोग रिप्लाई देते हैं उस आधार पर हमको लगता है कि त्रुटिपूर्ण है, इसीलिए उनको कहीं से राहत मिलने वाली नहीं है।
हम्म। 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 नहीं।
छात्र को ही जीतेंगे और उनको ज्वाइन कराना ही होगा।
जो भी विद्यार्थी देख रहे हैं इसके बावजूद भी किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर सकते हैं। जो सर विकलांग वाले कई सारे लोग मिले थे, उन लोगों का कब तक कुछ न्याय मिल सकता
देखिए सभी को मैंने कहा एक महीना में कमोबेश विकलांग पर हमारी विशेष नजर भी है, तो उन लोगों का भी जो केस है उस पर भी हम लोगों का, चूंकि उसमें कैटेगरीज वाइज बहुत सारी बातें थी, एक केस सुलझ गया तो ये देखिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड था।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
अभी इतने छात्रों के बीच में इतनी गुमराह है, चूंकि विज्ञापन एक विज्ञापन में 34 प्रकार का मान लीजिए देखा जाए, एक 34 का मतलब एग्जैक्ट डाटा नहीं, माने विभिन्न तरह का जो है सो एग्जाम लिया गया, तो विभिन्न तरह का कंफ्यूजन भी हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सारे चीजों को समझाना होता है ऑनरेबल कोर्ट को।
हम्म।
तो कोर्ट जब चीजों को समझेगी तभी कोई चीज होगा।
हम्म।
तो एक केस जब समझ गए तो अब इस तरह का केस इसको जब जाएगा तो जल्दी डिस्पोजल होगा। इसीलिए मैंने आकलन एक बताई, हालांकि हाई कोर्ट में डेट नहीं पड़ता है कि ये तारीख नहीं पड़ती है, वो टेकअप होता है कि आपका लिस्ट पर है तो वो टेकअप हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो छात्र हमारे बहुत ही समझदार हैं, सभी लोगों को मुझे उम्मीद है कि एक महीना में अब आ जाना चाहिए लोगों को, जो जो क्वालिफाइंग वाले हैं उन पर भी जजमेंट आना शुरू हो जाएगा।
हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया आपका।